एह, उस समय के बाद है जब पॉल परमेश्वर का वचन लोगों को सुनाते थे, पॉल का मानना था कि परमेश्वर चाहता था कि वह अन्यजातियों को यीशु के बारे में बताए। इसलिए उन्होंने सीरिया, तुर्की और ग्रीज की तीन यात्राएं की। बहुत से लोगों ने यीशु पर विश्वास किया और बहुत से चर्च शुरू हुए। वर्षों बाद पॉल यरूशलिम लौट आया। कुछ लोग उनकी शिक्षा से परेशान हो गए और उन पर हमला कर दिया। उन्हें गलत तरीके से गिरफतार किया गया। चुकि पॉल एक रोमन नागरिक था, उसने अपना मुकदमा रोम में चलाने के लिए कहा। पॉल को रोम की ओर जाने वाली एक नाव पर बिठाया गया। यात्रा धीमी थी। पॉल ने सुझाव दिया। आईए तूफानी मौसम खत्म होने तक क्रेते में प्रतीक्षा करें। कप्तान वैसे भी आगे बढ़ गया। बहुत बड़ा तूफान आया। सभी ने सोचा कि वे मर जाएंगे। एक स्वर्गदूत ने पॉल से कहा कि वे सभी बच जाएंगे और वह रोम पहुच जाएगा। पॉल ने दूसरों को बताया। नाविकों ने जहाज छोड़ने और बाकी लोगों को मरने देने की योजना बनाई। पॉल ने चेतावनी दी। आप तभी जीवित रहेंगे जब हर कोई जहाज पर रहेगा। सिपाहियों को डर था कि यदि कैदी भाग गए तो उन्हें दंडित किया जाएगा। इसलिए उन्होंने उन्हें मारने का फैसला किया। परंतु उनके सेनापती को पॉलुस पसंद आया। इसलिए उसने अपने आदमियों को आदेश दिया कि उन्हें जीवित छोड़ दे।